वैक्सीन ये सब्द आप काफी बारी सुनते हो दिन भर में अभी कुछ कॉंग्रिसियों दुआरा आपको बताया गया कि ये वैक्सीन लेने के कारण अब आप लोग मर जाओगे या तो आपको हार्ट अटेक आ जाएगा या आपका दिमाग में कुछ ऐसा हो जाएगा कि आप का दिमाग काम करना बंद कर देगा ऐसा डर आपके अंदर फैलाया गया लेकिन दोस्तो साइन्टेफिक जो रिजल्ट सें वो कहते हैं कि ये जो भी साइड इफेक्ट्ट्स हैं ये पहले चार दिन से 42 दिन के अंदर होने थे लेकिन ये साइड एफेक्ट अगर कोई बोले कि तीन साल बाद आपको होंगे तो वो बिल्कुल गलत है वो केवल और केवल इसका परियोग मोदी जी, सरकार या भाजपा एक खिलाब परचार करने के लिए कर रहे हैं जैसे ही चुनाओ नजदीक आया है जूट और अफरा तपरी का माहौल है उन लोगों को जो पहले वैक्षीन नहीं लगवाना चाहते थे फिर वैक्षीन की दोड में सबसे आगे थे अब उनके लिए ये दोड सबसे बही हो गई है उनको हार्ट एटेक आ जाएगा अगर मोदी जी परधार मंतरी बन गए उनके दिमाग में ठका जम जाएगा अगर मोदी जी फिर से सरकार में आ गए वैक्षीन से उनको नुक्सान हो ना हो वैक्षीन के उनको साइड इफेक्ट हो ना हो लेकिन मुझे पका पता है कि ये सरकार अगर दोबारा आती है जो की आने वाली है जो की आ रही है उसके साइड एफेक्ट उनको होने लगे हैं क्योंकि देखिए दोस्तो दवा के एफेक्ट भी होते हैं और साइड एफेक्स भी होते हैं तो जो मोदी जी की दवा है वो एक वैक्सीन है इन लोगों के लिए और ये वैक्सीन कारगर साबित हो रही है अब ये लोग चिला रहे हैं क्योंकि वो दवाई काम कर रही है और वो दवाई लगातार काम करती रहेगी जैसे कि उस समय पर जो कोवी सिल्ड की जुरूरत थी को